हेलो, नमस्कार, जय हिंद, सत श्री अकाल। मेरा नाम है लोकेश सिंह और एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज का जो लेक्चर है वो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, क्योंकि आज हम पढ़ने जा रहे हैं संगम युग के बारे में, Sangam Era के बारे में। Sangam Era अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, और अगर हम लोग बात करें यूपीएससी जैसे किसी एग्जाम के लिए तो बिल्कुल ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ CAPF, CDS, AFCAT जैसे एग्जामों में इसके ऊपर लगातार क्वेश्चंस आते रहते हैं, क्योंकि नो डाउट आपको पता है आप जिन एग्जाम्स की तैयारी करें वो बेसिकली डिफेंस के एग्जाम है और हम लोग यहाँ पे आपको डिफेंस के एग्जाम्स के लिए ही पढ़ा रहे हैं। तो बिल्कुल तैयार हो जाइए आज के इस लेक्चर के लिए। पर उससे पहले एक रिक्वेस्ट जो मैं हमेशा करता हूं और बहुत कम करता हूं, पर प्लीज आज पहले वीडियो में कर रहा हूं कि यार जितना हो सके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे साथ जुड़िए और प्लीज वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए, कमेंट कीजिए। अगर कोई कमी है तो प्लीज़ वो भी बताइए, कुछ अच्छा लगा है तो प्लीज़ वो भी बताइए, अपने दोस्तों भाई बहनों के साथ शेयर कीजिए ताकि और भी लोग हमसे आकर जुड़ सकें। ये वीडियो फाइनली आज जो आपके सामने आ रहा है ये आपके एग्जाम के लिए इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके ऊपर छोटे-छोटे कई सारे क्वेश्चंस आते हैं। ज़्यादातर इसके, अ, जो Sangam Era की जो मीटिंग्स हुई थी, काउंसिल्स हुई थी, उसको लेकर आता है, या फिर कभी-कभी चेर, Chola, Pandya इन तीन किंगडम्स के बारे में पूछा जाता है। बहुत ज़्यादा बड़ा टॉपिक नहीं है, हम लोगों को बहुत ज़्यादा इन डेप्थ डिटेल में नहीं जाना, सिर्फ अपने डिफेंस के एग्जाम के ध्यान में रखते हुए हमें सिर्फ उतनी चीज़ें जाननी जरूरी हैं जो एग्जाम में पूछी जा सकती हैं। तो फाइनली जरा ध्यान देते हैं। तो आज अगर हम लोग देखें यहाँ पर ये जो रीजन आपको दिख रहा है यहाँ पर मैप में, अगर आप इसको फोकस करोगे तो आपको दिखेगा यहाँ पर एक रीजन जिसे उस समय पर केरल पुत्र कहा जाता था। क्या कहा जाता था? केरल पुत्र। नीचे पांड्यों का रीजन था जिसे हम लोग कावेरी क्षेत्र बोलते थे, ठीक है। और यहां पर आता था हमारा आंध्रा वाला रीजन, ठीक है। ये तीन पार्ट्स में बटा हुआ था, एक था चेर, Chola और पांड्यास का। कौन सा? चेर, Chola और पांड्यास का। ये तीन रीजन थे जो डिवाइडेड थे। इन्हीं के बारे में हमको यहाँ पर जानना है। ये टाइम पीरियड था कब का? ये टाइम पीरियड था उस समय का जब उत्तर भारत से लेकर दक्षिण भारत तक मौर्यन एम्पायर का एक्सपेंशन हो रहा था, मौर्य एम्पायर अपना फल फूल रहा था, अशोक का किंगडम आगे की तरफ बढ़ रहा था। उस समय पर ये तीन किंगडम दक्षिण भारत में बैठे हुए थे। कभी भी आप जब मौर्यन पीरियड का मैप पढ़ोगे, नोटिस करोगे उसे, तो आपको हमेशा तीन नीचे एक अलग राज्य दिखाई देंगे। ये तीनों राज्य कौन से थे? चेर, Chola और Pandya. आपको ये चीज अच्छे से ध्यान रखनी है, ध्यान रखिएगा। फाइनली तो फाइनली अब जरा बात करते हैं Sangam Era को बारे में। Sangam Era की जब भी बात होती है तो थर्ड सेंचुरी से लेकर थर्ड सेंचुरी एडी के बीच का ये टाइम पीरियड था जिसमें हम Sangam Era के बारे में पढ़ते हैं। ध्यान रखिएगा, थर्ड सेंचुरी से लेकर थर्ड सेंचुरी एडी का जो टाइम पीरियड है इसको हम लोगों को ध्यान से पढ़ना होता है। इसमें भी जो मुख्य संगम हुआ था वो कहां पर हुआ था? वो मदुरई क्षेत्र में हुआ था। पहली संगम जो हुई थी वो कहां पे हुई थी? मदुरई में हुई थी। ध्यान से समझना।
परंतु जो पहली संगम थी उसके जो एविडेंसेस हैं, उसके जो साक्ष्य हैं, वो क्या हो गए हैं, वहां से धूमिल हो चुके हैं, गायब हो चुके हैं। क्यों? क्योंकि एक बार बहुत बड़ी फ्लड आई थी जिसकी वजह से मदुरई में जितनी भी संगम की इंफॉर्मेशन थी, जो भी लिटरेचर रखा गया था, वो सब क्या सब क्या हो गया, बह गया। सेकंड और थर्ड संगम की इंफॉर्मेशन हमारे पास अवेलेबल हो पाती है। तो फाइनली ये चीज ध्यान रखना, मदुरई वो मुख्य केंद्र था, वो मुख्य सेंटर था जहां पर ये संगम का आयोजन हुआ था। अब सबसे पहले आपको यहाँ के तीन किंगडम के बारे में जानना है, कौन कौन से किंगडम है। सबसे पहला आता है हमारा चेर, चोल और पांड्यास। अभी आप लोगों ने मूवी देखी होगी जिसका नाम क्या था, P S one and P S two. ये दोनों मूवीज जो आई हैं ये एक्चुअल में किस डायनेस्टी के बारे में, ये इसी Chola डायनेस्टी के बारे में। Chola एम्पायर अपने आप में बहुत ही ज्यादा मैसिवली ग्रोइंग एम्पायर में से एक था और ऐसा बताया जाता है इस एम्पायर की इंफॉर्मेशन 1200 से लेकर 1500 साल पुरानी है। मतलब अराउंड इतने सालों तक, करीबन हजार साल से ज्यादा इसने रूल किया है। हजार बारह सौ से पंद्रह सौ साल का रूलिंग पीरियड अपने आप में बहुत बड़ा रूलिंग पीरियड होता है। और इस चीज को आप लोग सोचिए कि वर्ल्ड में ऐसे कोई और हमें डायनेस्टी नहीं मिली जो इतने लंबे टाइम तक क्या कर रही है, रूल कर रही हो। ठीक है, अब अगर हम लोग यहाँ पे बात करें चेर की, किसकी बात करें, चेर डायनेस्टी की बात करें, तो चेर की जो राजधानी थी वो क्या थी, वो थी वज्जी। कौन सी राजधानी है, वज्जी, जो कि आज के टाइम का मॉडर्न केरल है। इसी को हम लोग क्या बोलते थे, केरल पुत्र बोलते थे। क्या बोलते थे, केरल पुत्र बोलते थे। अब बात करते हैं इनके पोर्ट की, तो इनके जो मुख्य पोर्ट थे वो कौन कौन से थे, मुजरी और टोंडी। मुजरी और टोंडी। टोंडी एक्चुअल में एक कैपिटल के रूप में भी जाना जाता है, इसकी क्या जाना जाता है, एक कैपिटल के रूप में भी जाना जाता है टोंडी। फिर इनका जो धनुष था, धनुष क्या था एक्चुअल में इनका सिंबल था। जैसे आज के टाइम पर भारत सरकार का जो एक आधिकारिक सिंबल है वो क्या है हमारा, ठीक है, अशोक स्तंभ, एक तरह का क्या हमारा आधिकारिक सिंबल है। एग्जैक्टली बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर इनका जो सिंबल था वो क्या था, वो था। तो आपको ये चीज अच्छे से याद रखनी है। फिर इनका जो मुख्य सेनापति या एक तरह से सॉरी सेनापति बोल रहा हूं मैं, फेमस जो रूलर था वो कौन है यहाँ पर, वो है यहाँ पे शेन गुटवन। कौन है, Senguttuvan, one of the most important king of this dynasty. अब बात करते हैं चोलास की, तो उड़ियर और पुहार इनकी दो राजधानियां थी। पुहार पहले राजधानी नहीं थी, बाद में राजधानी के रूप में सामने आती है। पुहार एक्चुअल में इनका एक पोर्ट सिटी भी था। कैसा सिटी था, पोर्ट सिटी भी था। तो फाइनली यहाँ पे आप देख सकते हो कावेरी पट्टनम और पुहार। और सबसे बड़ी बात इनके पास क्या अपने बहुत बड़े नेवी बेस थे। जैसे आज के टाइम पर हम लोग जब बात करते हैं इंडियन नेवी की, तो इंडियन नेवी का जो नया फ्लैग बना है उसमें आपको एक अष्टकोणीय मुद्रा मिलती है जो कि शिवाजी महाराज की थी।
एग्जैक्टली, कई लोगों ने ये चीज बोली उस समय पर कि जब आपने शिवाजी महाराज की वहां पे अष्टकोणीय मुद्रा को डाला तो क्यों नहीं आपने चोलास की मुद्रा को डाला, चोलास से जुड़ा हुआ कोई सिंबल डाला, क्योंकि चोलास भी उस समय पर अप, अपने टाइम की सबसे बड़ी नेवल आर्मी को रखते थे अपने टाइम पर। उस समय की इतनी बड़ी नेवल आर्मी को कंट्रोल करना और उस नेवल आर्मी के सपोर्ट से आसपास के रीजन्स को जीतना, ठीक है, श्रीलंका को जीतना, वहां पे 50 इयर्स रूल करना एंड देन और कई रीजन्स की तरफ जाना, ठीक है, जावा, सुमात्रा, इंडोनेशिया, इन सारे रीजन्स को कैप्चर करना, ये अपने आप में कोई छोटी बात नहीं है। आप समझो उस समय पर इन्होंने इतनी बड़ी नेवल आर्मी अपनी बना रखी थी। इनका जो सिंबल था वो क्या था? टाइगर था, बाघ था। और इनका जो मुख्य राजा था उसका नाम क्या था? करईकलन था। क्या नाम है? करईकलन। करईकलन का मतलब क्या होता है? अ बर्न फूट, फूट मतलब पैर, जले हुए पैरों वाला राजा। तो ऐसा बताया था इसके जो पैर थे वो जले हुए थे, जिसकी वजह से इसका नाम क्या पड़ा? करईकलन पड़ा। करईकलन को लेकर एक बात ये भी आती है, अभी कितना सच है हमें नहीं पता, पर ऐसा बोला जाता है कि करईकलन, ध्यान से समझिए, करईकलन जो पर्सन था इसकी इंफॉर्मेशन महाभारत के टाइम पर भी हमको मिलती है। कहां पे मिलती है? महाभारत के टाइम पर भी हमको मिलती है। ध्यान से समझना इस बात को, कहां पे मिलती है? महाभारत के समय पर भी मिलती है कि महाभारत के समय पर जो करईकलन था इसके द्वारा उस समय पर वहां पर पाकशाला बनवाई गई थी। पाकशाला मतलब किचन चलाया जा रहा था, ठीक है। अब अगर हम लोग आगे बात करें तो यहाँ पे आती है बात आती है पांड्यास की। पांड्यास की बात करें तो इनकी जो राजधानी थी वो थी मदुरई। मदुरई जहां पे लगातार क्या हो रहे थे? संगम हो रहे थे। फिर इनका जो मुख्य पोर्ट था वो कौन था? वो कोरकई था। कौन सा था? कोरकई था, जो कि फेमस था किसके लिए? पर्ल्स के लिए, मोतियों के लिए फेमस था। प्रसिद्ध था किसके लिए? मोतियों के लिए प्रसिद्ध था। इनका जो सिंबल है वो क्या है? फिश है। सिंबल क्या है इनका? फिश है। इनका जो मुख्य राजा था उसका नाम क्या था? नेडुन जेलियन। क्या नाम है? नेडू जेलियन इसका मुख्य राजा था। Chera किंगडम के बारे में जरा बात करते हैं। इसको अगर देखा जाए तो इसे एक तरह की मालाओं का माला, फूलों की माला के रूप में जाना जाता है, ठीक है। ये ऐसा सिंबल था क्योंकि नो डाउट इसकी जो अपनी ग्लोरी थी, इसकी जो अपनी मतलब एक तरह से बोला जाए ये कितनी मतलब जैसे बोला जाता है आ, क्या बोला जाए यार, मैं वर्ड बोल रहा हूँ, फूलों की माला की तरह से इसे क्या किया है, माना गया है, ठीक। फाइनली ये चीज समझते हैं। दूसरी चीज क्या है, इनके जो रिलेशन थे वो रोमन एम्पायर से भी थे। उस समय पर रोमन एम्पायर के साथ रिलेशन होना, उनके साथ ट्रेडिंग करना, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट वहां तक हो रहा था। इसके अलावा रोमन्स और इनके थ्रू अपनी अपनी आर्मी की एक एक टुकड़ी को क्या अपने अपने एरियाज में भेजा गया था, ताकि वहां पर भी वो क्या कर सकें, एक दूसरे के लोगों को सपोर्ट कर सकें, उनको प्रोटेक्ट कर सकें। तो ये चीज यहाँ पे इंपॉर्टेंट आती है। फिर इनका जो सबसे महत्वपूर्ण राजा है उसका नाम क्या है? उसका नाम है शेन गुटवन। अभी मैंने आपको बताया था। तो शेन गुटवन को यहाँ पे क्या लाल चेर भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? लाल चेर भी बोला जाता है। तो आई होप आपको ये बात यहाँ पे समझ में आ रही होगी। साथ ही साथ यहाँ पर एक चीज और आती है कि इस यहाँ पर अगर आप लोग इस बात पर ध्यान दें कि इसके द्वारा कई जगह पर क्या पटानी क्लट और वर्शिप ऑफ तनंगी की पूजा के बारे में मिलता है। इसका मतलब कहीं ना कहीं ये लोग क्या करते थे, महिलाओं को इतना ज्यादा पावर दिया करते थे, इतना ज्यादा माना करते थे कि उनकी पूजा भी की जा रही है महिलाओं की, ठीक है। तो ये अंग्रेजों ने और कुछ लोगों के द्वारा, कुछ इतिहासकारों के द्वारा हमारे माइंड में, हमारे दिमाग में ये बात बैठाई गई कि पुराने समय में भारत में महिलाओं को उतना ज्यादा मतलब महत्व नहीं मिलता था, पर ऐसा नहीं था। पुराने समय में एंशिएंट इंडिया में महिलाओं को बराबर क्या सत्ता का भागीदार बनाया था, सत्ता में उतना ही ज्यादा इंपैक्ट पड़ता था। खैर अब बात करते हैं चोलास की। चोलास के बारे में बात करें तो इनका जो मुख्य सेंटर है वो कौन सा है, वो उरेयूर है। उरेयूर के जो राजा थे, इनका शुरुआती एक जो सबसे महत्वपूर्ण राजा थे उनका नाम था एलन्ना। इनके द्वारा श्रीलंका के क्षेत्रों को क्या किया गया, जीता गया और वहां पर 50 सालों तक रूल किया गया। इनके रूलिंग के पीछे सबसे बड़ा जो कारण था वो क्या था, इनकी अपनी खुद की सबसे बड़ी नेवल आर्मी, नेवल फ्लीट इतनी ज्यादा बड़ी थी कि जिसका कोई मुकाबला नहीं था उस समय पर, जिसकी वजह से इन्होंने जितने भी साउथ एशियन जो आइलैंड थे उन सबको क्या कर लिया था, यहाँ पर कैप्चर कर लिया था, ठीक। तो आपको ये चीज पता चली। कराईकलन के बारे में मैंने आपको बताया था। कराईकलन, कराईकलन के बारे में एक और इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन कि उस समय पर इनके द्वारा कावेरी नदी के ऊपर क्या बनाया गया था, एक डैम बनाया गया था। क्या किया गया था, एक डैम तैयार किया गया था एक आ, पानी को संरक्षित करने के लिए, क्योंकि उस क्षेत्र में क्या कावेरी नदी के बारे में आज भी हमको पता है कर्नाटक, तमिलनाडु, इनमें आपस में डिस्प्यूट चलता रहता है कि नदी का पानी हमको चाहिए, हमको चाहिए। कर्नाटक से आती है, तमिलनाडु की तरफ जाती है, और उस नदी को लेकर इतना विवाद होता है, इतनी लड़ाइयाँ होती हैं कि कावेरी नदी के डिस्प्यूट को हैंडल करने के लिए अलग से ट्रिब्यूनल बनाना पड़ा। तो सोचो उस समय पर कावेरी नदी का क्या महत्व था कि उसके लिए प्रॉपर उस समय पर एक डैम तैयार किया गया, एक बांध तैयार किया गया, ताकि लोगों को सिंचाई के लिए, इन सब चीजों के लिए पानी मिल सके। तो हमारे राजा जो थे उस समय के, वो इन सब चीजों पर भी ध्यान दे रहे थे। फिर बात करते हैं हम लोग Pandya वंश की। जब Pandya राजाओं के बारे में बात की जाए तो इनका जो मुख्य क्षेत्र था वो कौन सा था, मदुरई था। मदुरई के और Pandya राजाओं के द्वारा ही मुख्य रूप से संरक्षण दिया गया था। किसको? मुख्य रूप से संरक्षण दिया गया था किसको? ये संरक्षण दिया गया था संगम को। किसको? कवियों की, जो पोइट थे, लिटरेचर लिखने वाले जो राइटर्स थे, इन सबको क्या किया गया था, यहाँ पे सपोर्ट दिया गया था। तो ये चीज आपको यहाँ पर याद रखनी है। अब यहाँ पे अगर जरा बात करें तो यहाँ पे बहुत सारी इंफॉर्मेशन इस वंश के बारे में मिलती है। कहाँ पर? मुडुगु मुरुथन की बुक में, ठीक है, किसमें मिलती है? तो मदुरई कांजी एक पुस्तक थी जिसको लिखा किसने था? मनगुडी मरुगथन ने। मैं हो सकता है मे बी क्योंकि साउथ इंडियन में शायद हो सकता है बोलने में थोड़ी सी मेरे से मिस्टेक हो रही है, आई एम रियली सॉरी, क्योंकि ये नाम बोलने में थोड़ा सा जवान लड़खड़ा जाती है। I am really sorry for this, अगर मेरे से बोलने में थोड़ी सी मिस्टेक हो रही है तो प्लीज सॉरी फॉर दिस। खैर, ऐसा बताया जाता है कि इनके टाइम पर जो एक पर्सन था जो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण शासक एक बना या हमें पता चलता है, वो हमें मिलता है कौन सा? काल भैरस। कौन मिलता है? काल भैरस मिलता है। ऐसा बताया जाता है कि इसके हारने के बाद, इसी के हारने के बाद धीरे धीरे क्या हो गया, जो पूरा का पूरा संगम एरा का जो एरिया था, जो टाइम पीरियड था, वो सारा क्या हो गया, डिक्लाइन होना शुरू हुआ। हुआ ये था कि आगे चलकर पहलाव, जो पहलव डायनेस्टी थी वो आ रही और उन्होंने आकर क्या किया, करेभरन को हराया और हराने के बाद धीरे धीरे जितने भी साउथ इंडियन जो किंगडम थे वो धीरे धीरे क्या हो गए, उनके कंट्रोल में आ गए। पर Chola एक ऐसी डायनेस्टी थी जो बार बार क्या हो रही थी, सामने आ रही थी निकल के, क्या हो रही थी, बार बार निकल के सामने आ रही थी। खैर इनका जो किंगडम था वो फेमस था किसके लिए, इनके भी रिलेशन रोमन एम्पायर से बहुत अच्छे थे और इनका जो किंगडम था वो बहुत ज्यादा फेमस था मोतियों के लिए, ठीक है, जो महंगे सिल्क होता है, कॉटन होता है, उसके लिए, इन सब चीजों के लिए क्या था, फेमस था। खैर अब जरा यहाँ पे सोशल क्लासेस जान लेते हैं कौन कौन सी थी। तो सबसे पहले आती है एनआरडी। एनआरडी मतलब कि आर्मी का हेड, सेनापति जिसे बोला जाता है, क्या बोला जाता है, सेनापति। फिर आता है यहाँ पे कौन सा, वेलासल। वेलासल कौन से, रिच किसान जो थे, फार्मर्स थे, उनके लिए बोला जाता है। हिंदी में यहाँ पे लिखा नहीं है, मैं लिख देता हूँ कौन है ये लोग, किसान है। तो ऐसे किसान जिनके पास बहुत पैसा होता था। फिर आता था रूलिंग क्लास, जिसको हम लोग क्या बोलते थे, अरसरा बोलते थे। फिर उसके बाद आता था कौन सा, कदेसियर आता था। कदेसियर लोअर क्लास होती थी, जो सबसे नीचे की तबका होता था। फिर आता था कौन सा, पेरियार आती थी। पेरियार एग्रीकल्चर में, एग्रीकल्चर लेबर, जिसे हम लोग बंधुआ मजदूर कहते हैं आज के टाइम पर, क्या कहते हैं, बंधुआ मजदूर कहते हैं। क्या कहते हैं, बंधुआ मजदूर कहते हैं। तो आप ध्यान रखना, इनको क्या, एग्रीकल्चर लेबर जो थे उनको रखा जाता था। तो ये वहां का क्या था, सोशल डिवीजन था। अगर यहाँ पे कास्ट सिस्टम देखी जाए, जो कि तोलकाप्यम पुस्तक में लिखी गई है, ये तोलकाप्यम पुस्तक एक्चुअल में सेकंड काउंसिल के टाइम पर आई थी। इस समय पर भी यहाँ पर चार कास्ट सिस्टम बताए गए हैं। पहला कौन सा बताया, रूलिंग क्लास, मतलब एक तरह से बोला जाए जिसे हम लोग क्या कहते थे, क्षत्रिय कहते थे। क्या कहते थे, क्षत्रिय कहते थे। फिर आता है हमारा ब्राह्मण, तो ब्राह्मण आपको पता ही है, ब्राह्मण क्लास हमारी कौन सी है। फिर आता है यहाँ पे कौन सा, वनिगार क्लास। वनिगार क्लास जो कि ट्रेड और कॉमर्स से संबंधित थी, व्यापारी जिसे हम लोग आज के टाइम पर वैश्य बोलते हैं। और फिर आता था सबसे लोअर क्लास, लेबर क्लास जिसको बोलते थे, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, वेल्लार बोलते हैं। ध्यान से समझने वाली बात यह है कि इन क्लासेस को आप लोग पहले भी वैदिक एरा में पढ़ चुके हो, और वैदिक एरा के हिसाब से अगर देखा जाए तो यहाँ पर भी वैदिक एरा में बताया कर्म के आधार पर, वैसा ही यहाँ पर भी कर्म के आधार पर इनका क्या था, डिवीजन था। अब बात करते हैं अपने तीन संगम की। ये जो तीन संगम है ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। तीन संगम अपने आप में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है तीनों संगम? क्योंकि तीनों संगम में बहुत ही ज्यादा बारीकी से लिटरेचर को क्या किया गया, लिखा गया था। डिफरेंट डिफरेंट पोएट्री यहाँ पे की गई थी, पोएट्री के पूरे का पूरा बुकलेट तैयार किया गया है, ठीक है, जिसमें अलग अलग तरीके की जो पोएट्री थी उनको अलग अलग तरीके की किताबों में रखा गया। तो ये अपने आप में क्या क्लासिफिकेशन है। जैसे आज के टाइम पर हम लोग जब पोइट्री की बात करते हैं तो कुछ रोमांटिक होती है, कुछ वीर रस वाली होती है, तो हर तरीके की पोइट्री अलग होती है। तो उसी तरीके से यहाँ पर भी क्या क्लासिफिकेशन करके इन चीजों को लिखा गया था। नाटक बहुत सारे, ड्रामा उस समय पर बहुत लिखे गए। तो पहला संगम कहाँ पर हुआ? मदुरई में हुआ। इसके जो हेड थे, चेयरमैन थे, उनका नाम क्या था? अगस्त्यार था। फिर सेकंड संगम होता है, ये कहाँ पे होता है? ये कपाटपुरम में होता है। कपाटपुरम में जो चेयरमैन थे वो तोलकाप्यर और अगस्त्यार दोनों थे। अगस्त्यार ने इसे शुरू किया था, तोलकाप्यर इसके सेकंड चेयरमैन थे। फाइनली यहाँ पे आता है कौन सा, इनकी बुक आती है जिसका नाम क्या है? तोलकाप्यम है। क्या बुक का नाम है? तोलकाप्यम है। यहाँ पे आपको इसके बारे में अच्छे से पता होना चाहिए, तोलकाप्यर ने कौन सी बुक लिखी है? तोलकाप्यम लिखी है। और तोलकाप्यम ये जो ये पुस्तक है, यहाँ पर ध्यान से समझना, ये जो पुस्तक है इस पुस्तक से मिलने वाली सामाजिक राजनीतिक जो जानकारी है वो अपने आप में सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है, सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। फिर आता है थर्ड, थर्ड जो हुई थी वो भी कहाँ पे हुई थी? मदुरई में हुई थी। कई जगह पर आपको यहाँ पर उत्तरी मदुरई लिखा हुआ मिलेगा तो कंफ्यूज मत होना, उत्तरी मदुरई नॉर्दर्न मदुरई लिखा हो तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। मैंने जैसा कि आपको स्टार्टिंग में बताया था, जो पहले मदुरई का क्षेत्र था वहां पर क्या हुई थी, एक बार बाढ़ आई थी जिसमें पूरी की पूरी जो इंफॉर्मेशन थी वो चली गई, और ये मदुरई क्या नया बसाया गया था, न्यूली स्टेब्लिश किया गया था। खैर इसके जो चेयरमैन थे उनका नाम क्या था? नक्कीरर था। उनका नाम क्या था? नक्कीरर था। और इस समय पर बहुत महत्वपूर्ण पुस्तकें लिखी गई, जिसमें से एक थी कौन सी? एटू गोटाई, और दूसरा पट्टू पट्टू। कौन सी? पट्टू पट्टू। पट्टू पट्टू का नाम आप नाटू नाटू से याद रख सकते हो, नाटू नाटू सॉन्ग आया था, ठीक है, तमिल मूवी थी। अब उसी से आपको क्या करना है, यहाँ पर याद रखना है कि भैया हाँ नाटू नाटू से अपन इसको रिलेट करके रखें। मतलब मूवी तो थी वो तो आंध्रा और तमिलनाडु से, वो तेलंगाना से संबंधित थी, पर तमिल में इसलिए बोल रहा हूँ कि तमिल लैंग्वेज और इन सब में साउथ इंडियन लैंग्वेज में वो ज़्यादा फेमस थी, ठीक है, वहीं से वो निकल के आई है। साउथ का जो मतलब फिल्म सिटीज हैं वहां से निकल के आई है। अब मुझे नाम नहीं पता क्योंकि मूवीज के ऊपर मेरा भी कंट्रोल थोड़ा कम है, मैं भी कम ही देखता हूँ। खैर फाइनली तो यहाँ पर क्या दस कविताओं की पुस्तकें लिखी गई। क्या मैंने अभी आपको बताया, और अलग अलग तरीके की जो बुक्स थी उनको अलग अलग तरीके से क्या बुक्स में अलग अलग तरीके की पोएम्स को क्लासिफाई किया गया था, अलग अलग रखा गया था। एग्जैक्टली बिल्कुल वैसा ही यहाँ पर भी किया गया था। अगर तमिल लिटरेचर में आगे बात करें तो यहाँ पर हमको एक नैरेटिव मिलता है। नैरेटिव मतलब कि जो बुक को लिखने का तरीका है। कुछ बुक्स ऐसी लिखी गई थी जैसे कि यहाँ पे आता है कौन सा, एक बुक आती है हमारी कौन सी, अभी मैंने आपको नाम बताया ए टू गोटई। इस बुक में और पट्टू पट्टू जो बुक थी इनमें क्या बहुत सारी इंफॉर्मेशन दी गई और इस इंफॉर्मेशन को 18 अलग अलग तरीके से मेजर पार्ट्स में डिवाइड किया गया, जिसमें हमको डिवीजन अंगम और पुरम में मिलता है। किसमें मिलता है? अंगम और पुरम में मिलता है।
अंगम और पुरम है क्या? तो अंगम जो है वो एक्चुअल में ध्यान से समझना, अंगम जो है वो एक्चुअल में किसको बताता है, वो फीलिंग्स को, इमोशंस को, लव को एक्सप्रेस करता है। और पुरम जो है वो युद्ध कला को और किसको एक्सप्लेन करता है, किसको बताता है, वैल्यूज को बताता है, ठीक है। तो इस चीज को बारे में आपको समझना है। ये एक तरह से बोला जाए तो नीतियों के बारे में बताता है, किसके बारे में, नीतियों के बारे में बताता है। और वहीं पर अगर बोला जाए अंगम तो ये किसको बताता है, फीलिंग्स को एक्सप्रेस करता है, लव को एक्सप्रेस करता है, रोमांस को एक्सप्रेस करता है। फिर आता है हमारा कौन सा, उपचारात्मकता। तो यहां पे अगर हम लोग बोले, ठीक है, डिटेक्टिवनेस, तो यहां पे एक बुक लिखी गई जिसका नाम क्या था, पैथीनक्कुलल। इसमें भी 18 माइनर वर्क्स किए गए, अलग अलग तरीके की किताबें लिखी गई थी जिसमें एथिक्स और मोरल को क्या किया गया था, टारगेट किया गया था। किसको टारगेट किया गया था, एथिक्स और मोरल से जुड़ी हुई स्टोरीज को टारगेट किया गया, उनको यहां पर लिखा गया है। और उसके साथ साथ यहां पर क्या, इससे संबंधित चीजों को एक्सप्लेन किया गया है, बताया गया है। चलिए, तो फाइनली आपको ये बात समझ में आ गई होगी। अब बढ़ते हैं जरा आगे। फिर आती है यहाँ पे कौन सी, तिरुकल्लुकर। तिरुकल्लुकर जो बुक थी ये तिरुवल्लुवर ने लिखी थी। आई होप, मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने अगर स्कूल में पढ़ी होगी कि स्टोरी तिरुवल्लुवर और उनकी वाइफ की स्टोरी, तो तिरुवल्लुवर एक बहुत महत्वपूर्ण राइटर थे। इनके बारे में बताया जाता है ये अपनी वाइफ से इतना सीखते थे कि इन्होंने एक बार छोटी सी स्टोरी है जिसमें ये हमेशा खाने के खाना खाते टाइम पर अपने साथ एक कटोरी में पानी और एक सुई हमेशा अपने साथ रखते थे, ठीक है। इनकी पत्नी भी परेशान थी, ऐसा ये क्यों करते, जबकि इनकी पत्नी ने ही कहा था कि अन्न को सम्मान देना, अन्न को मतलब जो भी आप खा रहे हो फूड ग्रेन्स हैं उनको क्या बराबर वैल्यूज देना, सम्मान देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उनकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए, इतनी मेहनत से उगाया जाता है, किसान आपके तक पहुंचाता है। तो ये कटोरी और एक सुई लेकर बैठते थे कि अगर चावल का एक दाना भी नीचे गिर जाए तो मैं उस सुई से उस चावल के दाने को उठाऊं और पानी में धोकर क्या कर लूं, खा लूं। पर इनकी वाइफ इतनी ध्यान से उस खाने को परोसती थी, कभी वो जमीन पे गिरता ही नहीं था। तो ये एक अनोखी चीज थी जो इनके बारे में मुझे स्टोरी याद है, और ये स्टोरी एक्चुअल में मुझे स्कूल में पढ़ने को मिली थी जब एनसीईआरटी की किताबों में, अब पता नहीं एनसीईआरटी की किताबों में अब ये स्टोरी मिलती है नहीं मिलती। फाइनली यहाँ पर इनके द्वारा भी कई महत्वपूर्ण पुस्तकें लिखी गई जिसमें कि इनके जीवन से जुड़े हुए और आसपास की सोसाइटी की स्टोरीज को क्या किया गया था, इन्वॉल्व किया गया था, बताया गया था लोगों को शिक्षा देने के लिए। फिर आती है यहाँ पे तोलकाप्यम की पुस्तक, तोलकाप्यर। ये पुस्तक अपने आप में तमिल साहित्य की सबसे महत्वपूर्ण पुस्तकों में से एक है। और अगर यहाँ पे हम लोग बात करें तमिल साहित्य को लेकर तो इस पुस्तक को तमिल लैंग्वेज की बैकबोन या तमिल लैंग्वेज का बेस माना जाता है। ध्यान से समझो, तमिल लैंग्वेज का बेस किसको माना जाएगा, तो ध्यान से समझ लेना, तोलकाप्यम जो पुस्तक है उसे तमिल लैंग्वेज का बेस माना जाता है। पहली ऐसी पुस्तक जिसमें तमिल ग्रामर को एक्सप्लेन किया गया था, बताया गया था।
ध्यान रखना, अगर कभी कोई आपसे पूछे तो आपको इसके बारे में अच्छे से पता रहना चाहिए। साथ ही साथ यहां पर और भी इंफॉर्मेशन मिलती है जो कि पॉलिटिकल और सोशल कंडीशन के बारे में थी। किसके बारे में थी? पॉलिटिकल और सोशल कंडीशन के बारे में थी। तो फाइनली आपको ये सारी बात पता चल गई। आई होप डाउट यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं, अब यहाँ पे देखते जरा महाकाव्य, कुछ महत्वपूर्ण महाकाव्य इस समय पर लिखे गए थे, जिसमें से एक कौन सा है? शिल्पादिक्रम। ठीक है, शिल्पादिक्रम सबसे महत्वपूर्ण महाकाव्यों में से एक है, जिसे लिखा किसने है? एग्लू आदिगल के द्वारा लिखा गया है। किसके द्वारा लिखा गया है? एंग्लो आदिगल के द्वारा यहाँ पर लिखा गया था। दूसरा जो यहाँ पे महाकाव्य आता है वो कौन सा आता है? ये आता है मणि मेखलई। कौन सा आता है? मणि मेखलई आता है। अब इस महाकाव्य के बारे में एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। इस काव्य में मणि मेखलई जो कि एक राजकुमारी है, उसके और उदय कुमारन, उदय कुमारन जो कि एक राजकुमार है, उसके प्रेम प्रसंग के बारे में बताया गया है। किसके बारे में? उदय कुमारन और मणि मेखलई के प्रेम प्रसंग के बारे में। जैसे कि कालिदास की एक पुस्तक है मालविकाय अग्निमित्रम, एग्जैक्टली बिल्कुल वैसे ही यहां पर भी कौन सी पुस्तक है? मणि मेखलई। महत्वपूर्ण पुस्तक किसके लव स्टोरी है, कैसे बताएगी आपको ये पता चल गया। खैर इसके अलावा और भी कई पुस्तकें हैं, जिसमें से आका एक आती है कौन सी? वेलईपति, फिर आता है यहाँ पे कुंडलकेसी और शिवगामी संथिमणि। ये फाइनली वो पुस्तकें हैं। इसके अलावा हमको एक चीज और पता चलती है कि तमिल साहित्य में, तमिल लिटरेचर में, संगम में महिलाओं का भी उतना ही रोल था, उतना ही महत्वपूर्ण रोल था जितना कि पुरुषों का था। सेम ऐसे ही हम लोग वैदिक कल्चर में भी देखते हैं, जब हम लोग अपाला, लोपमुद्रा, घोषा इन सब की बात करते हैं, गार्गी की बात करते हैं, बिल्कुल वैसा ही हमको यहाँ पर भी देखने को मिलता है। तो आप इस चीज का ध्यान रखिएगा, कई यहाँ पे महिलाएं हैं जिनके द्वारा अपना बहुत महत्वपूर्ण योगदान तमिल लिटरेचर में दिया गया था। तो आपको उन महिलाओं के बारे में पता चल गया कौन सा क्या क्या नाम है, अव्यार है, नचे लेयार है, ठीक है, और ककई पादिनियार। तो ये वो महिलाएं हैं जिन्होंने तमिल साहित्य में अपनी अपनी कविताएं, अपनी अपनी छाप छोड़ी है। खैर अब आते हैं यहाँ पे कुछ टाइटल्स के बारे में कि तो हर एक राज्य में राजा के द्वारा कोई ना कोई टाइटल लिया जाता है। हम कभी ना कभी किसी ना किसी को कोई ना कोई टाइटल दे देते हैं। आपके दोस्त आपको कोई टाइटल देते हैं जिससे वो आपको याद करते हैं, बातें करते हैं आपके बारे में। ऐसे ही जब कोई राजा कोई महान काम करता था तो उसको भी टाइटल दिया जाता था। नॉर्थ इंडिया में हम लोग कई सारे टाइटल देखते हैं। संगम एरा के टाइम पर जो राज्य राजा थे उनके द्वारा भी कई टाइटल लिए गए थे। अगर चोल चेर डायनेस्टी की बात करें तो चेर राज्य में जो टाइटल लिए गए थे वो कौन कौन से थे, ठीक है, तो वनवरम, ठीक है, वन वन, कटुवनन, ठीक है, तो ये सारे टाइटल हैं, हो सकता है प्रोनाउंसिएशन में थोड़ी गलती हो रही है, विलावर, ठीक है, इरुम्प्यो यार, तो ये सारे वो टाइटल थे। फिर चोल राजाओं के बारे में बात करें तो सनी, ठीक है, सैनी, वालावलन और किल, ये टाइटल लिए गए थे चोल राजाओं के द्वारा। Pandya राजाओं के द्वारा जो टाइटल लिए गए वो कौन कौन से थे? वो थे थेनावर और मीनावर। कौन कौन से? थेनावर और मीनावर। तो ये तो याद ही रहेगा आपको, ठीक है, आसान है। थोड़ा सा चेर वाले जो किंग्स हैं उनका थोड़ा सा याद रखने में आपको दिक्कत हो सकती है। खैर आगे बात करते हैं, जो राजाओं का दरबार लगता था, कोर्ट जो लगता था, उस कोर्ट में जो मुख्य पद होता था या जो लोग बैठा करते थे उन्हें क्या कहा जाता था? उन्हें कहा जाता था अवई। उनको क्या कहा जाता था? अवई कहा जाता था। ये चीज ध्यान रखना। जो अधिकारी होते थे, जो कोर्ट में बैठने वाले ऑफिसर होते थे, जिनको हम लोग दरबारी कह देते हैं हिंदी में, उनको क्या कहा जा रहा है यहाँ पे? अवई कहा जा रहा है। इसके अलावा अगर आगे बात की जाए तो यहाँ पे आता है जो भी ऑफिशियल बॉडीज थी उनको क्या किया गया था? फाइव पार्ट्स में डिवाइड किया गया था। क्या किया गया था? राजा के जो दरबारी बैठे हुए हैं, जो लोग बैठे हुए हैं, उनको फाइव बॉडीज में क्या किया गया? डिवाइड किया गया। अब ये फाइव बॉडीज कौन कौन सी हैं तो आपको यहाँ पे पता चल जाएगा कौन सा। अमाइचर, प्रीस्ट जो कि पंडित होते थे जिनको क्या कहा जाता था? अथनार कहा जाता था। फिर मिलिट्री को लीड करने वाले को सेनापति कहा जाता था, ठीक है, जिसे हम लोगों ने स्टार्टिंग में एनआरडी भी पढ़ा है। क्या पढ़ा है? एनआरडी भी पढ़ा है, ठीक है। फिर यहाँ पे आता था कौन सा? इनवॉइस आता था, जिसको, जिसका मुख्य काम क्या होता था? दूध के रूप में होता था, जिसे एक्चुअल में क्या वर्ड कहा जा रहा है, जिसके लिए वर्ड इस्तेमाल किया जा रहा है, थुथार। और इसके अलावा स्पाइज आते थे जिनको क्या कहते थे हम लोग? ओरार कहते थे। क्या कहते थे? ओरार कहते थे। तो ये चीज आपको याद रखनी है कि पांच डिवीजन जो मिनिस्टर्स के थे वो किस तरीके से थे, पांच ग्रुप कौन कौन से थे वो आपको याद रखने हैं। फाइनली अब आते हैं आगे, यहां पर जो लैंड रीजन था, जो जमीन थी, उसे भी क्या किया गया था? पांच पार्ट में डिवाइड किया गया। और ये जो डिवीजन था, इस डिवीजन को उस एरिया के लोग क्या करते थे? परस्यू करते थे, उसे फॉलो करते थे। जैसे खेती के लिए अलग, मंदिरों के लिए अलग, शिकार करने के लिए अलग जमीन है। इस तरीके से क्या किया गया था? जमीन को क्लासिफाई किया गया था। जैसे नॉर्दर्न इंडिया में आपको देखने को मिलता उपजाऊ भूमि, कम उपजाऊ भूमि, इस तरीके से साउथ इंडिया में अलग था, ठीक है, कि ये जो जमीन है यहाँ पर क्या केवल और केवल जानवर चारा चर सकते हैं, वहां पे केवल जानवर जाकर जा सकते हैं। ये वाली जो जमीन है यहाँ पे केवल शिकार किया जाएगा, ये वाली जो जमीन है इसमें केवल एग्रीकल्चर वर्क किया जाएगा। तो इस तरीके से क्या था? डिवीजन था। और इस डिवीजन में उस जमीन के साथ जोड़ा जाता था किसी देवता को। किसको जोड़ा जाता था? उसके देवता को जोड़ा जाता था। अब जैसे यहाँ पे बात करें, सबसे पहली जो जमीन है उसका नाम क्या है? कुरिंजी आता है, जिसके जो देवता थे वो कौन थे? मुर्गन थे। फिर आता है कौन सी? मुलई। मुलई के देवता कौन से? मयो है, मयोन जिनको विष्णु के रूप में जाना जाता है। फिर आता है कौन सा? मरुदम। मरुदम के जो देवता हैं वो कौन है? इंद्रा है। फिर आता है नेडाल। नेडाल के जो देवता हैं वो कौन है? वरुणन है। कौन है? वरुणन है। फिर आता है यहाँ पे पलई। पलई के जो देवता है वो कौन है? कोई वही है। कौन से देवता हैं? कोई वही है। अब यहाँ पे अगर इनकी ऑक्यूपेशन की बात करें, अगर हम लोग इनकी जॉब को लेकर बात करें कि आखिर इस जमीन का काम क्या होता था, तो यहाँ पर जो काम होता था वो मुख्य रूप से होता था हंटिंग, और हनी कलेक्शन, क्या क्या hunting and honey collection Murugan की जमीन पर। फिर आता था कौन सा? विष्णु की जमीन। विष्णु को हम लोग किसके रूप में जानते हैं? पालक हर्ता के रूप में। किसके रूप में जानते हैं? पालक हर्ता, मतलब पालक मतलब पालने वाला। आ, क्या होता है ना, डिस्ट्रॉयर हो गए कौन? शिव हो गए। क्रिएटर हो गए कौन? ब्रह्मा। और जो पालन करने वाले, सृष्टि को चलाने वाले जो हैं वो कौन है? विष्णु है। ठीक बिल्कुल वैसे ही कैटल्स के लिए, ठीक है, डेयरी प्रोडक्ट्स के लिए, उनको पालने के लिए, चारा देने के लिए कौन है यहाँ पर? हमारे विष्णु जी हैं, ठीक है, मयोन है। फिर आता है इंद्रा। इंद्रा किसके लिए है यहाँ पर? कृषि के लिए। हम लोग इंद्र को जानते हैं, इंद्र मतलब बारिश के देवता। अब बारिश के देवता जब नहीं होंगे तो बारिश नहीं होगी, बारिश नहीं होगी तो फसल नहीं होगी, सीधे सी बात ऐसे। तो इस तरीके से यहाँ पे याद रखो, इंद्रा मतलब कृषि के देवता। फिर आता है वरुणन। वरुणन किसके देवता है? वरुण किसके लिए बोलते हैं? पानी के देवता। वरुण पानी के देवता। तो किससे जुड़ गए? मछली पालन और नमक के काम से, क्योंकि पानी से नमक कहाँ से निकालते हैं? समुद्र से। मछली कहाँ पालते हैं? पानी में। बस क्लियर है। फिर आता है पलाई। पलाई के देवता कौन से? कोईवई। कोईवई इस जमीन पे क्या होता था? रॉबरी, लूटपाट का क्षेत्र जो होता था, उसके जो देवता होते थे वो कोईवई के होते थे। कौन होते थे? कोईवई होते थे। फिर आती है यहाँ पे रिलीजियस इंफॉर्मेशन। तो रिलीजियस इंफॉर्मेशन, ये जो पांच देवता अभी आपको मैंने पीछे बताए हैं, ये जो पांच देवता बताए इन्हीं को याद रखना, यही हमेशा याद रखने हैं। तो सबसे महत्वपूर्ण जो देवता थे वो थे मुरुगन। इन्हीं मुरुगन को आगे चलकर हम लोगों ने सुब्रमण्यम स्वामी के रूप में देखा। इन्हीं मुरुगन को आगे चलकर सुब्रमण्यम स्वामी के बाद हम लोगों ने कार्तिकेय के रूप में देखा। कार्तिकेय कौन है? कार्तिकेय वही है जिनको हम लोग भगवान शिव का बड़े बेटे, बड़े पुत्र के रूप में देखते हैं। आपको ये बात ध्यान रखनी है। तो कार्तिकेय ही क्या सुब्रमण्यम या मुरुगन के रूप में जाने जाते हैं, जिनको हम लोग यहाँ पर सयोन या मुरुगन के रूप में जानते हैं। फाइनली मुरुगन की पूजा होती थी, सबसे ज्यादा एंशिएंट इंफॉर्मेशन इन्हीं के बारे में मिलती है। संगम जो लिटरेचर था उसमें भी सबसे ज्यादा इंफॉर्मेशन किसके बारे में मिलती है? मुरुगन के बारे में मिलती है। किसके बारे में मिलती है? मुरुगन के बारे में मिलती है। खैर जो अन्य देवता थे वो कौन से थे? मयोन थे, मैंने अभी आपको बताया, ठीक है, इंद्र थे, वरुणन थे और कोईवई थे। तो फाइनली वही देवता हैं जो आपको मैंने अभी स्टार्टिंग में लिस्ट में बताए थे, एग्जैक्टली वही देवता यहाँ पर भी आ रहे हैं। तो कौन कौन से देवता थे Sangam Era में, आपको वो पांच देवता यहाँ पे पता चल गए लिस्ट में। इसको अपने दिमाग में, दिल दिमाग में बिल्कुल अच्छे से बैठा लो। खैर इसके अलावा यहाँ पर एडुकल और हीरो स्टोन की पूजा की इंफॉर्मेशन मिलती है। अब ये हीरो स्टोन क्या है? हीरो स्टोन या एडुकल उस पत्थर को कहा जाता था जो किसी वीर की, किसी ब्रेव पर्सन की, किसी वॉरियर की याद में बनाया जाता था। तो जैसे आज के टाइम पर जब कोई व्यक्ति, जब कोई सिपाही, कोई सैनिक, कोई ऑफिसर जब वीर गति को प्राप्त होता है तो उसकी याद में हम लोग एक मूर्ति बना देते हैं, किसी एक प्लेस का नाम रख देते हैं और वहां पे हमेशा उसको क्या अपने श्रद्धा फूल अर्पित करते हैं, उसकी पूजा करते हैं वहां पे जाकर, क्योंकि उसने देश के लिए अपना सर्वोच्च बलिदान दिया है। तो एग्जैक्टली वही चीज यहां पर भी आती है। जब कोई व्यक्ति वीर गति को प्राप्त होता था, युद्ध में लड़ता हुआ मारा जाता था, तो उसकी याद में एक हीरो स्टोन बनाया जाता था। उस हीरो स्टोन की क्या लोग पूजा करते थे, उसको याद किया करते थे, ठीक है। ऐसा आपको राजस्थान में बहुत देखने को मिला। राजस्थान में कई राजाओं की छतरियां बनाई जाती थी, कई राजाओं की समाधियां बनाई जाती थी, वहां पे आज भी लोग क्या करते हैं, उनको जाकर याद करते हैं।
तो बिल्कुल वैसा ही यहाँ पर था। तो नाडुकल पूजा का महत्व हमको देखने को मिलता है। अब एंडिंग ऑफ संगम एरा, तो मैंने देखो आपको पहले ही एक नाम बताया था एंडिंग ऑफ संगम एरा को लेकर, जब हम लोग बात कर रहे थे किसके बारे में, Pandya शासकों के बारे में। तो यहां पर आपको याद रखना है एक पर्सन था जिसका नाम क्या था, कालभरास। क्या नाम था? कालभरास, जो कि Pandya वंश से था। कहां से था? Pandya राज्य से था। कहां से? Pandya किंगडम से रिलेटेड था। ऐसा बताया था ये वो आखिरी रूलर था जिसको हराने के बाद, जिसे डिफीट करने के बाद फाइनली जो संगम एरा था उसका एक तरह से एंड हो गया। जो साउथ इंडियन एम्पायर से उनका एक तरह से क्या हो गया, एंड हो गया था। ठीक है, इस चीज को आपको याद रखना, इस टाइम पर बौद्धिज्म और जैनिज्म काफी हद तक क्या हो चुके थे, दक्षिण भारत में अपने पैर पसार चुके थे, वहां तक फैल चुके थे। और इसके अलावा अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो यहाँ पर एक चीज के बारे में और आपको याद रखना है, वो चीज क्या होगी, वो ये कि फाइनली इसके जाने के बाद जो पहलाव थे वो उनकी एंट्री होती है और उनकी एंट्री के साथ ही यहाँ पर ये एरिया टाइम पीरियड क्या हो जाता है, समाप्त हो जाता है। तो आई होप आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, कमेंट करना है और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना है। आपका ये प्यार ही हमें और भी उन एस्पिरेंट्स तक पहुंचाएगा जिनको इन वीडियोस की जरूरत है, जिनको इन लेक्चर्स की जरूरत है। ये फ्री कंटेंट आप लोगों के लिए हम लोग यूट्यूब पर और बाकी जगहों पर लगातार अवेलेबल करवा रहे हैं, तो प्लीज आप लोग हमसे जुड़िए, जितना हो सके हमें सपोर्ट कीजिए। तो फिलहाल अभी इस वीडियो में मुझे दीजिए विदा। थैंक यू सो मच, जय हिंद।